आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कैसे आप अपने वेबसाइट से अपने प्रोडक्ट को सेल करके लाखों रुपए कमा सकते हो एंड साथ ही साथ अपने ब्रांड को भी हिट कर सकते हैं। वेबसाइट पे ट्रैफिक लाने के लिए सबसे पहले आपको कस्टमर की सारी अटेंशन अपने वेबसाइट पे लाना होगा, जिसके इन रिटर्न में वो कस्टमर्स आपके वेबसाइट पे आके प्रोडक्ट्स को परचेज करेंगे एंड रिटर्न आपकी सेल्स एंड ट्रैफिक को इंक्रीज करेंगे। सो, जी हाँ दोस्तों, मैं रवि रंजन आपका Big Faction चैनल में फिर से स्वागत करते हैं। बहुत सारे लोग हमसे क्वेश्चन पूछते थे कि वेबसाइट से ट्रैफिक कैसे लाया जा सकता है एंड इन रिटर्न सेल्स को कैसे बढ़ाया जा सकता है। सो, इसी वीडियो का हम लेके आए जहां पे हम फाइव स्ट्रेटजीज के बारे में बात करेंगे, जहां से हम वेबसाइट पे ट्रैफिक लाने की बात करेंगे। और क्योंकि हम सभी जानते हैं आप अपने वेबसाइट के कंटेंट को जितना भी अच्छा कर लें, उस पर जितना भी पैसा खर्च कर लें या जितना भी पेड मार्केटिंग कर लें, आप फिर भी वेबसाइट पे ट्रैफिक लाना बहुत ही मुश्किल काम होता है। तो आज हम उन्हीं फाइव स्ट्रेटजीज के बारे में बात करेंगे जो आप फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा और आप लाखों के तादाद में पैसे कमा सकते हैं, अपने प्रोडक्ट्स को और सेल कर सकते हैं और डेफिनेटली अपने ब्रांडिंग को और दुरुस्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला स्ट्रैटेजी है डायरेक्ट ट्रैफिक। तो इस स्ट्रैटेजी को हम ये नहीं बोलते हैं कि आप गूगल पर सर्च करके उसको क्लिक करके उसको डायरेक्ट ट्रैफिक कहें, नहीं। जब भी कोई आपके डोमेन नेम को क्लिक करता है और आपके वेबसाइट पर लैंड करता है उसे हम डायरेक्ट ट्रैफिक कहते हैं। और आजकल ये काफी ज्यादा तादाद में लोगों कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं आइए जानते हैं। बहुत सारे आप देखेंगे न्यूज़पेपर्स में, रेस्टोरेंट्स में अगर मेनू में जाएंगे तो उन्होंने क्यूआर कोड्स डाला हुआ है, पेमेंट मेथड्स पे भी क्यूआर कोड पहले से ही है, बट अब वेबसाइट विजिट के लिए भी क्यूआर कोड डालता है। वो क्यूआर कोड का आप स्कैन करेंगे तो डायरेक्टली उस वेबसाइट पे लैंड करेंगे। जैसा आप हमारे Big Faction के रील्स पे भी देखते हैं कि हमारे नीचे बॉटम पे हम क्यूआर कोड डालें, आप उस क्यूआर कोड को क्लिक करेंगे, मतलब स्कैन करेंगे तो आप डायरेक्टली Big Faction के वेबसाइट पे आप चले जाएंगे। तो ये होता है डायरेक्ट ट्रैफिक का एक स्ट्रैटेजी। सो डायरेक्ट ट्रैफिक आप कैसे ला सकते हो? डायरेक्ट ट्रैफिक का बहुत इंपॉर्टेंट है। लिंक शेयर आप व्हाट्सएप के थ्रू, आप टेलीग्राम के थ्रू करके डायरेक्ट ट्रैफिक को ला सकते हैं। आप क्यूआर कोड्स अपने जितने भी आर्टिकल्स हैं, अपने जितने भी चैनल्स को आप यूज कर रहे हैं, मेल्स को यूज कर रहे हैं, पैम्पलेट्स को बना रहे हैं, उसमें आप क्यूआर कोड को भी करवा के वहां स्कैन करवा के भी डायरेक्ट ट्रैफिक को आप ला सकते हैं अपने पास। तो ये होते हैं डायरेक्ट ट्रैफिकिंग करने का बहुत सारे तरीके। सो आइए इसके बारे में एक चीज और जानते हैं। सो इस स्ट्रैटेजी में आप डोमेन नेम को ही वैसा सेलेक्ट करें जो कि आपको लगता हो थोड़ा सा वियर्ड हो या आम पब्लिक को थोड़ा सा अट्रैक्ट कर सके, जैसे कि बेवकूफ डॉट कॉम। तो आप जैसे देख रहे हैं कि बेवकूफ डॉट कॉम में ये डोमेन नेम ही सिर्फ पॉपुलर नहीं हुआ, डॉट कॉम भी इसमें साथ लगा हुआ। कोई भी बात करता है बेवकूफ डॉट कॉम पे जाके प्रोडक्ट्स देखो, इस तरीके से बात करता। तो ये बहुत ही यूनिक स्ट्रैटेजी है डायरेक्ट ट्रैफिकिंग लाने के लिए अपने वेबसाइट पे। सो, दूसरा स्ट्रैटेजी होता है ऑर्गेनिक ट्रैफिक। तो ये पेड ट्रैफिक नहीं है, मैं सबसे पहले यहाँ क्लियर कर लूं। इसका ये मतलब है कि ऑर्गेनिकली आपके वेबसाइट को गूगल पे सर्च करके वहां पे वो आप पे रीच आउट कर रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें best digital marketing company in Varanasi, for example हम सर्च करेंगे तो आप देख सकते हैं कि किस तरह हमारे कंपनी का नाम इसमें टॉप पे आ रहा है। तो कहीं ना कहीं हम लोगों ने वैसा आर्टिकल जो डाला है या ब्लॉग्स को पब्लिश किया है जिससे कि वो रैंकिंग में ऑटोमेटिकली ऊपर आई है और ऑर्गेनिक सर्च के थ्रू लोग उस पर देख रहे हैं, आर्टिकल को रीड कर रहे हैं और कहीं ना कहीं उनको लग रहा है कि वो उनको के लिए फायदा होगा, तो हमारे वेबसाइट पे ही रख के हमें वो डेफिनेटली रीच आउट करने की कोशिश कर रहे हैं और इन टर्न वो हमारे कस्टमर बन रहे हैं। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप अपने वेबसाइट पे ब्लॉग्स लिखें। जब वो ब्लॉग्स जो आप लिखते हो वो पब्लिश होती है तो कहीं ना कहीं उससे सर्च रिलेटेड जो भी लोग सर्च करते हैं उससे क्या होता है कि आपके वेबसाइट पे उस ब्लॉग्स की रैंकिंग बन जाती है। तो जब वो रैंकिंग बनती है तो कोई भी उसको लेके सेल करता है, जैसे कि how to sell on Amazon अगर हुआ तो सबसे पहले आपको क्या ब्लॉग्स में दिख सकता है। अगर आपको लिख सकते हैं बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी, जैसे मैंने पहले एग्जांपल साइट किया best digital marketing company in Varanasi, तो क्या आपको दिख सकता है। Best influencer company in Bangalore, तो आपको क्या रिजल्ट्स दिख सकते हैं। तो ये कैसे रिजल्ट शो हो रहे हैं, ये यही होता है कि आर्टिकल या ब्लॉग्स में ये चीज मेंशन्ड होती है जिसकी वजह से ट्रैफिक इंक्रीज होती रहती है और कहीं ना कहीं हमारा जो कंटेंट है वो इतना अच्छा होता है कि लोग उस पर आते हैं, रैंकिंग जनरेट होती है, क्लिक करते हैं और हमारे कस्टमर्स बनते हैं। तो गूगल पे ऑर्गेनिकली रैंक करने के लिए चार चीजें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो एक होती है पहले कंटेंट, दूसरा होता है आर्टिकल, तीसरा होता है वीडियो और चौथा होता है ब्लॉग। आप जितना ये चारों चीज को अच्छे से यूज करके आप ला सकते हो अपने वेबसाइट पे, उतना अच्छी तरीके से आपके वेबसाइट की रैंकिंग बढ़ेगी। जब रैंकिंग बढ़ेगी तो ट्रैफिक बढ़ेगा, जब ट्रैफिक बढ़ेगा तो डेफिनेटली आपके पास काम आएगा। तो जब आपके पास कस्टमर्स आएँगे तो आपको सेल्स होगा और डेफिनेटली आपको बेनिफिट्स होगा। एक तीसरा स्ट्रैटेजी होता है रेफरल ट्रैफिक। ये क्या होता है ये बात करते हैं। जैसे कि हम लोग ने पहले भी कहा कि हम अपने वेबसाइट लिंक्स को व्हाट्सएप, टेलीग्राम या और भी किसी तरीके से हम लोग उसको डिफरेंट डिफरेंट लोगों को भेज रहे हैं। और क्या होता है कि कभी कोई लोग ने हमारा वेबसाइट का लिंक किसी और को यानी थर्ड पर्सन को रेफर किया हो और वो वेबसाइट को लिंक देख के वो थर्ड पर्सन ने डायरेक्टली Big Faction को कनेक्ट किया हो, तो ये होता है रेफरल मार्केटिंग या रेफरल ट्रैफिक। तो रेफरल ट्रैफिक आज के टाइम पे भी बहुत एक इंपॉर्टेंट मार्केटिंग या कह सकते हैं ट्रैफिक लाने का एक जरिया हो गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐप भी क्या करते हैं, रेफर एंड अर्न का एक स्लैब या फिर एक टॉपिक डाले रहते हैं। तो जब भी आप रेफर किसी को करते हो तो आपको इंसेंटिव मिलता है या फिर एक कैश रिवॉर्ड मिल सकता है, तो जिससे आपको एक बेनिफिट हो रहा है ताकि आप किसी को भी रेफर करें और उसका बेनिफिट डायरेक्टली वो कंपनी आपको देती है। तो आज के टाइम पे मैं एक बहुत ही सक्सेसफुल जर्नी आपको बताता हूं। जब ओला ने स्टार्ट किया था अपना बिजनेस बैंगलोर में, तो ओला ने क्या किया था, वो हर सक्सेसफुल रेफरल पे थ्री हंड्रेड रुपीज को वो गिफ्ट करता था, जिससे कि क्या होता था कि काफी लोग उस रेफरल पॉलिसी को यूज करके बहुत इनिशियली फ्यू मंथ्स में काफी अच्छे तरीके से ओला राइड्स को उन्होंने यूज किया। सो ये होता है एक स्ट्रॉन्ग रेफरल तरीका। आज के टाइम पे भी रेफरल पॉलिसी है, बट डेफिनेटली जो कैश एडवांटेज वो कम है, बट जो इनिशियली जो मिल रहा था वो इतना ह्यूज मिल रहा था जिसकी वजह से आज ओला के पास इतने ज्यादा कस्टमर बेस है। तो कहीं ना कहीं ये रेफरल पॉलिसी भी बहुत ही अच्छा टेक्निक है जिससे आप ट्रैफिक गैदर कर सकते हैं अपने वेबसाइट पे। जो चौथा स्ट्रैटेजी है वो है सोशल मीडिया मार्केटिंग। आप सोशल मीडिया मार्केटिंग किस पे कर सकते हैं? Facebook पे कर सकते हैं, इंस्टा पे कर सकते हैं, यूट्यूब पे कर सकते हैं और व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं। हालांकि व्हाट्सएप का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है।
बट इन सारे चीजों पे हम लोग ने एक डिटेल में वीडियो Big Faction में पहले ही से बनाया हुआ है, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर मेंशन किए हुए हैं। आप प्लीज वो सब स्ट्रैटेजीज भी जरूर देखिए। आप देख सकते हैं कि सोशल मीडिया मार्केटिंग के थ्रू भी आप अपने वेबसाइट पे कितना अच्छी तरीके से ट्रैफिक ला सकते हैं। आप जितना अच्छा से पोस्ट क्रिएट करेंगे, कंटेंट क्रिएट करेंगे और साथ ही साथ वेबसाइट लिंक देंगे, तो लोग जब आपके पोस्ट को, कंटेंट को लाइक करेंगे तो डेफिनेटली आपके वेबसाइट को विजिट करना चाहेंगे कि उन्हें वो प्रोडक्ट पसंद आया या फिर उनको वो स्ट्रैटेजी पसंद आई जिसकी वजह से आपके वेबसाइट को लैंड किए और डेफिनेटली फिर जाके आपके प्रोडक्ट्स को परचेज करने का आइडिया बनाते हैं। तो सोशल मीडिया मार्केटिंग भी आज के टाइम में बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी है वेबसाइट पे ट्रैफिक लाने के लिए। सो, जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं सोशल मीडिया मार्केटिंग का टेक्निक्स क्या होता है। सोशल मीडिया मार्केटिंग में दो टेक्निक होते हैं, एक फ्री मार्केटिंग टेक्निक और एक होता है paid marketing technique. Free marketing techniques में हम बात करते हैं ब्लॉग्स बनाने का, वीडियोस बनाने का, आर्टिकल्स बनाने का। और पेड मार्केटिंग में हम यूज करना चाहते हैं मेटा सूट्स को, यूट्यूब के प्लेटफॉर्म को, गूगल एड्स के प्लेटफॉर्म पे, जहां पे हम जो भी अपना आर्टिकल पब्लिश करना चाहते हैं या फिर अपने वेबसाइट को डायरेक्टली प्रमोट कर सकते हैं। और देखते होंगे आप Facebook पे या इंस्टा में कई बार स्पॉन्सर्ड करके आपको काफी सारे आर्टिकल शो होते हैं, तो इसका वो मतलब होता है कि वो पेड मार्केटिंग के अंदर हो रहा है, बट आप उसको भी यूज करके एफिशिएंटली अपने वेबसाइट पे ट्रैफिक ला सकते हैं। और जैसे कि मैं वीडियो में बार बार बोल रहा हूं, आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक इंक्रीज होगा तो सेल्स डेफिनेटली आपकी भी इंक्रीज होगी। और फिफ्थ और सबसे इंपॉर्टेंट है पेड मार्केटिंग। तो पेड मार्केटिंग का ये मतलब होता है कि हम डायरेक्टली प्लेटफॉर्म्स को, जैसे गूगल प्लेटफॉर्म हो गया, यूट्यूब प्लेटफॉर्म हो गया, मेटा सूट्स प्लेटफॉर्म हो गया, उनको डायरेक्टली हम पैसा दे रहे हैं कि हमारे वेबसाइट को प्रमोट करो और इन रिटर्न ट्रैफिक बढ़ाओ। जैसे कि आप काफी सारे एड्स देखते होंगे, बैनर एड्स देखते होंगे यूट्यूब के नीचे। आप अगर कोई आर्टिकल, न्यूज़पेपर आर्टिकल को आप ओपन करते होंगे तो उनके साइड पे आप बैनर्स देखते होंगे जिस पे आप क्लिक करते हो डायरेक्टली उस वेबसाइट पे आप रिडायरेक्ट कर जाते हो। इस तरह काफी सारे वेबसाइट्स भी होते हैं कि आप जब भी किसी और वेबसाइट को किसी और पर्पस पे आप जाते हो तो आप एड्स देखते हो बगल में, जब उस एड्स को आप क्लिक करते हो तो डायरेक्टली आप वेबसाइट पर चले जाते हो। ये होता है पेड मार्केटिंग का तरीका, जहां पे आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स को पैसा देके डायरेक्टली अपने वेबसाइट को प्रमोट करते हैं। तो दोस्तों ये रहा जहां पे हम स्ट्रेटेजीज की बात किए, डायरेक्ट ट्रैफिक, हम बात किए रेफर पॉलिसी, हम बात किए सोशल मीडिया मैनेजमेंट, हम पेड्स मैनेजमेंट, हम ये सारे चीज़ें बात किए जहां पे आप वेबसाइट पे अपनी ट्रैफिक बढ़ा सकते हैं। तो ये आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जैसे ही अगर आपका वेबसाइट स्टार्ट होता है, आप पेड मार्केटिंग पे डायरेक्टली मत जाइए, बिकॉज अगर आप पेड मार्केटिंग में जाएंगे आपका पैसा ज्यादा खर्च होगा, आपके ट्रैफिक्स उतने नहीं आएंगे, अगर आप ट्रैफिक ला भी पाओगे फिर भी सेल्स नहीं आएगा। तो आपको पहले ये सारे ऑर्गेनिकली तरीके यूज करने होंगे, तब फिर आप ये शायद पेड चल जाओ, आपके चैनल या फिर आपके वेबसाइट को ग्रोथ मिलना स्टार्ट होगा, तब फिर आप पेड मार्केटिंग को यूज कीजिए, जिससे आपको बेस्ट बेनिफिट्स मिलेगा और आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो हम लोग बात करते हैं वो आपको आपके अनुसार मिलेगा। वरना आपको ये लगेगा कि आपने बहुत ज्यादा इन्वेस्ट कर दिया लेकिन आपको आउटपुट नहीं आया। तो वो आउटपुट देखने से पहले आप ये स्ट्रैटेजीज को जरूर फॉलो करें, और जब भी आप पेड स्ट्रैटेजीज पे जाएंगे तो ये सारे आउटपुट को जब आपने फॉलो कर चुके हैं तो आपको इसके बेनिफिट्स भी दिखना चालू हो जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा।
अगर आपको लगता है कि इस तरीके के वीडियोस और आने चाहिए तो प्लीज हमें comment box में जरूर मेंशन करें। सो Big Faction को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको जरूर कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे Big Faction के आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। Big Faction से बने रहने के धन्यवाद। Thank you.